Hello everyone, question is A takes three times as long as B and Ctogether to do a job. देखिए ए क्या कर रहा है, ए थ्री टाइम्स उसको टाइम लग रहा है जितना बी और सी को मिलकर लग रहा है, ठीक है। मतलब अगर बी को वन यूनिट लग रहा है तो ए को कितना लग रहा है, थ्री यूनिट लग रहा है, ठीक है। बी और सी को अगर एक घंटे में काम कर सकते हैं तो ए अकेला कितने देर में कर रहा है, तीन घंटे में काम कर रहा है। ये क्या आ गया अपने पास, टाइम का रेशो आ गया। अगर अपन एफिशिएंसी के रेशो की बात करें तो इसका जस्ट रिवर्स हो जाएगा, क्या हो जाएगा, वन इज टू थ्री, ठीक है। ए की एफिशिएंसी कितनी होगी, वन यूनिट, बी और सी की एफिशिएंसी मिला के कितनी हो जाएगी, थ्री यूनिट। उसके बाद क्या बोल रहा है, B takes four times, four times time लग रहा है as A and Ctogether, A और सी। अगर ए और सी को मिलकर एक घंटे में काम कंप्लीट कर सकते हैं तो बी अकेला कितनी देर में कर देगा, चार घंटे में कर देगा, ठीक है। ये अगर टाइम का रेशो है तो एफिशिएंसी का रेशो इसका just reverse one is to four हो जाएगा। ये इनकी एफिशिएंसी का रेशो आ गया, ठीक है। उसके बाद आगे क्या बोल रहा है कि वर्किंग टुगेदर चौबीस घंटे में काम कर सकते हैं, मतलब A plus B plus C किसी काम को कितनी देर में कंप्लीट कर सकते हैं, ट्वेंटी फोर आवर में कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। अब अपने पास यहाँ से देखो ये एफिशिएंसी का रेशो, ये एफिशिएंसी का रेशो, एफिशिएंसी का रेशो आ गया, ठीक है। इधर से अगर चेक करें A plus B, A plus B plus C कितना आ रहा है, फोर यूनिट आ रहा है। इधर से A plus B plus C four कितना आ रहा है, फाइव यूनिट आ रहा है। तो इधर क्या कर लेते हैं, इधर कर लेते हैं फाइव का मल्टीप्लाई, इधर कर लेते हैं फोर का मल्टीप्लाई, तो क्या हो जाएगा, ट्वेंटी यूनिट हो जाएगा, ठीक है। तो ये ट्वेंटी यूनिट बन जाएगा, इसको पहले ट्वेंटी यूनिट बना लेते हैं, ठीक है। ट्वेंटी यूनिट यहाँ पे एफिशिएंसी आ जाएगी, कितनी आ जाएगी, देखिए फाइव बन जा फाइव एंड फाइव थ्री जा फिफ्टीन, टोटल ट्वेंटी आ रहा है, ठीक है। इधर से चेक करें, फोर वन जा फोर एंड फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन प्लस फोर ये भी ट्वेंटी आ रहा है। अब दोनों में सम ट्वेंटी आ रहा है, मतलब अपने पास सबकी एफिशिएंसी आ गई। ए की एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी, फाइव यूनिट, ए की एफिशिएंसी फाइव यूनिट हो गई। बी की एफिशिएंसी यहाँ से कितनी आ रही है, फोर, बी की एफिशिएंसी यहाँ पे फोर रखेंगे तो सी की कितनी आ जाएगी, सी की आ जाएगी इलेवन, ठीक है। ए की कितनी है, ए की फाइव है और सी की इलेवन, और चेक कर लो इलेवन प्लस फाइव सिक्सटीन होता है कि नहीं होता, हाँ बिल्कुल सही होता है। मतलब अपने पास तीनों की एफिशिएंसी आ गई। तीनों की एफिशिएंसी अगर आ गई अपने पास तो टोटल वर्क आ जाएगा। टोटल वर्क कितना यूनिट है, देखिए टोटल वर्क कैसे आएगा, टोटल वर्क यहाँ से आएगा। टाइम कितना लग रहा है, ट्वेंटी फोर आवर, टोटल एफिशिएंसी तीनों की मिला के कितनी है, ट्वेंटी यूनिट। यहाँ से देख लो, यहाँ से भी ट्वेंटी यूनिट है, तीनों की एफिशिएंसी मिला के ट्वेंटी यूनिट। ये क्या होगा, टोटल वर्क। अब किसको करना है, ये टोटल वर्क करना है अपने ए को, ए को करना है, ए की एफिशिएंसी कितनी, five unit, five unit efficiency करेगा कितने देर में कर लेगा, ट्वेंटी फोर इंटू फोर जो कि क्या होता है, ninety six hour, ninety six hour नहीं डे की बात हो रही है, ठीक है, डे नाइन्टी सिक्स डे लगेंगे। यहाँ पे भी आवर नहीं था, ये भी डे था, कोई फ़र्क नहीं पड़ता उससे, ठीक है।